आप सभी का स्वागत है Kaizen Innovation यूट्यूब चैनल में और आज हम डिस्कस करेंगे कि Phonepe ऐप की मदद से आप car insurance कैसे ले सकते हो, वो भी एकदम आसान तरीके से। उसी के बारे में हम आपको आज पूरी जानकारी देने वाले हैं, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का नया ये एक इंटरेस्टिंग वीडियो। तो सबसे पहले हमें जाना पड़ेगा हमारी Phonepe ऐप के अंदर। यहाँ पे मैं अपना Phonepe ऐप ओपन कर देता हूँ और यहाँ पे दोस्तों ये देख सकते हो, यहाँ पे बाय इंश्योरेंस वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ठीक है। अगर बाय चांस ये ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिल रहा है तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपके गूगल प्ले स्टोर या फिर आपका आईफोन है तो उसके प्ले स्टोर पे जाके आप ऐप को अपडेट कर दीजिएगा, उसके बाद ये ऑप्शन आपको ऑटोमेटिकली देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको अब करना क्या है, यहाँ पे बाय इंश्योरेंस पे करना है क्लिक, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे मोटर इंश्योरेंस के सेक्शन के अंदर car insurance लिखा हुआ आ रहा है, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, ठीक है, इंश्योर अनदर कार, आपको ये इंटरफेस देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी एक का इंश्योरेंस किया हुआ है। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा जब आप फर्स्ट टाइम car insurance का ऑप्शन यूज़ कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पे एंटर your car number डालना है तो मैं अपना जस्ट कार नंबर डाल देता हूँ। यहाँ पे मैंने अपना कार नंबर डाला और सबमिट पे क्लिक कर दिया, ठीक है। जैसे मैं सबमिट करता हूँ पॉपुलर कार आ जाती है, तो यहाँ पे मैं मारुति ले लेता हूँ और दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे ये कम्प्लीटली सिलेक्ट होके आ गया कार नंबर और which car do you have drive, मतलब कौन सा आप मॉडल गाड़ी का यूज़ कर रहे हो, ठीक है। When you are your car register, आपने कार रजिस्टर कब किया था 2019, ठीक है। What is your previous previous policy type, आप अगर दोस्तों थर्ड टाइप कर थर्ड पार्टी करते हो और you plans करते हो तो दोस्तों ये ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा थर्ड पार्टी वाला, बट आपको कॉम्प्रहेंसिव करना है तो ठीक है। Do you previous policy expire no, ठीक है, नो नो करके यहाँ पे व्यू प्लान्स पे जैसे आप क्लिक करोगे दोस्तों, यहाँ पे बालाजी वाला यहाँ पे आपको इंश्योरेंस देखने को मिल जाएगा, जिसमें तीन हज़ार तीन हज़ार आपको पे करना है अराउंड, और उसके पास आप उसके बाद आपको तकरीबन दो लाख साठ हज़ार के आसपास का आपको बेनिफिट मिल जाएगा। यहाँ पे व्यू बेनिफिट बेनिफिट पे करोगे तो दोस्तों आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। एक्सीडेंटल डैमेज है, फिर डैमेज ड्यू टू फायर है, damage due to natural calamity और थ्रेट, जितना भी मतलब यहाँ पे है सभी अच्छे ऑप्शंस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। ये आप तीन हज़ार के आसपास का पे करोगे तो तीन हज़ार दो सौ अट्ठानवे रुपये अगर आप पे करोगे तो इतने सारे बेनिफिट आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे सिलेक्ट प्लान पे आप दोस्तों क्लिक करोगे तो यहाँ पे प्लान सिलेक्ट आ गया। दोस्तों यहाँ पे एड ऑन पैक मतलब जीरो डिस्क्रिमिनेशन प्लस आपको ऐड करना है कि नहीं करना है, including twenty four by seven road side assistance and engine protection. तो यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ। जैसे मैं क्लिक कर दिया और कंटिन्यू पे मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं दोस्तों, ये यहाँ पे मेरी ऑनर डिटेल्स आ गई, यहाँ पे कार डिटेल्स आ गई। दोस्तों यहाँ पे मेरे को इंजन नंबर और चेस नंबर डालना है, तो इंजन नंबर मैं डाल देता हूँ।
ठीक है, और ये नंबर मुझे डालना, ये भी मैं डाल देता हूँ। ठीक है, ये हो गया कम्प्लीटली। यहाँ पे प्रीवियस इंश्योरेंस नेम को है जो है, तो ये मेरा नेशनल इंश्योरेंस, उसकी मैं यहाँ पे पॉलिसी नंबर डालना पड़ेगा, यहाँ पे नेम और पॉलिसी डालना पड़ेगा प्रीवियस इंश्योरेंस वालों का। तो यहाँ पे मेरा नेम आ गया है, सॉरी कंपनी का नाम मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे पॉलिसी नंबर डालना है, ठीक है, ये हो गया डन। एक्टिव टीपी पॉलिसी डालना है दोस्तों, यहाँ पे सेलेक्ट करना है, यहाँ पे जो भी आपका हो वो सेलेक्ट कर लेना और यहाँ पे same thing active TP policy number डालना है। ये मैंने दोस्तों डाल दिया और यहाँ पे मैं कंटिन्यू पे आ, कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो एक्टिव टीपी पॉलिसी एंड, यहाँ पे आप उसको अगर आपका अलग है, यहाँ पे 2000 आज की डेट का दिखा रहा है, अगर आपका चेंज भी करना तो आप यहाँ पे इस तरह से पूरा month month wise, date wise और ईयर वाइज दिया हुआ है, तो मैं चेंज कर देता हूँ और कंटिन्यू पे मैं कर देता हूँ क्लिक। जैसे यहाँ पे मैं कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ दोस्तों, अभी जितने भी सब था कम्प्लीटली मेरे को इन्फॉर्मेशन आ गई है। यहाँ पे I agree करके मेरे को पे करना पड़ेगा 6437 और मैं बाय प्लान पे क्लिक करूंगा। जैसे यहाँ पे बाय प्लान पे क्लिक करूंगा तो दोस्तों आप भीम यूपीआई आईडी से, डेबिट कार्ड से या क्रेडिट कार्ड से आप इस तरह से पे कर सकते हो। जैसे ही पे आप कंप्लीटली करोगे तो दोस्तों यहाँ पे आप यहाँ पे enter your card number, your month, year और सी वी वी नंबर. दोस्तों यहाँ पे भीम यूपीआई भी है, मैंने अभी कोई भी बैंक कॉन्फ़िगर नहीं किया हुआ, इसलिए यहाँ पे ऐड बैंक अकाउंट लिखा हुआ आ रहा है, बट डेबिट कार्ड से भी आपको करना है, क्रेडिट कार्ड से भी आपको करना है तो भी आप कर सकते हो। यहाँ पे आपको यहाँ पे नंबर डालना है सिंपल और पे कर देना है। और पे करने के बाद तुरंत रिटर्न आपको ऐप में भी देखने को मिल जाएगा कि ये प्लान आपने बाई कर लिया, एज वेल एज आपकी कंपनी की तरफ से, जिस कंपनी में आप, जैसे कि बजाज वाल की कंपनी का आप इंश्योरेंस बाय कर रहे हो तो उस कंपनी की तरफ से भी आपकी ईमेल आईडी पे एक ईमेल आ जाएगा कि भाई साहब आपने ये बाय कर लिया हमारा car insurance, ये वन ईयर के लिए या टू ईयर के लिए। इस हिसाब से इस तरह से कम्प्लीटली आप इंश्योरेंस बाय कर सकते हो कार का फ़ोन पे ऐप की मदद से, बहुत ही आसान तरीके से। अगर इस इंश्योरेंस बाय करते टाइम आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा हो, किसी भी तरह की कुछ भी समझ में ना आ रहा हो, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, हम जरूर से आप लोगों की मदद करेंगे। हेल्प करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। So thank you guys to watching my video, bye, take care, मिलते हैं एक नई वीडियो।